नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS channel में। और केमिस्ट्री की जो श्रृंखला चल रही है उसी में आज मैं आपको बताऊंगा Glass के बारे में, कांच के बारे में। और कांच से जो भी प्रश्न बनते हैं, वैसे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ यह है कि एक दो प्रश्न बन जाते हैं, खासकर रेलवे एनटीपीसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये तो मतलब सिविल सर्विसेज मतलब यूपी पीसीएस वगैरह में तो आ ही जाता है कभी-कभी, बट जो है एनटीपीसी और वो रेलवे वाले बच्चे जो है खासकर देखें, इससे प्रश्न बनते हैं। एक्चुअली टॉपिक, अ, होते हैं कुछ जो यूनिक टॉपिक होते हैं उसको पहले पुटअप कर लिया जाता है, इन सब टॉपिक को किनारे मतलब कर देते हैं बच्चे, नहीं ध्यान देते हैं। बट हकीकत में कभी-कभी आप खुद ही एनालाइजिंग करिएगा, जो चीज़ें हम लोग छोड़ देते हैं प्रश्न उसी से ही बन जाता है। कभी-कभी आप ये महसूस करके देखिएगा। तो इसीलिए आज हम उसी, उसमें चलेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा Glass रहेगा, और साथ ही साथ Glass समझेंगे और जो भी महत्वपूर्ण बिंदु होंगे उसको भी हम लोग समझेंगे, ठीक है, और जो कि परीक्षा दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को खूब अच्छे से शेयर करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। व्यू अगर बढ़ेगा तो ही हम, हमको एनर्जी मिलती है, ठीक है। व्यूज़ अगर नहीं बढ़ेंगे, शेयर नहीं करेंगे तो हमारी एनर्जी नहीं बनेगी। आज बना रहे हैं फिर कल जो है उसको रोक देंगे। तो कहने का मतलब यह है कि ऐसा काम करिए कि जो है हमको भी अच्छा लगे और आपको भी अच्छा लगे, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो आइए अब सबसे पहले समझते हैं आखिर होता क्या है, Glass होता क्या है। तो कांच जो है वो क्षारीय धातुओं के सिलिकेटों का, देखिएगा कांच क्या होता है, क्षारीय धातुओं के सिलिकेटों का पारदर्शी अक्रिस्टलीय समांगी मिश्रण होता है। याद रखिएगा, प्रश्न वहां फंसा सकता है, समांगी मिश्रण होता है कि विषमांगी मिश्रण होता है। ध्यान दीजिएगा, जो मैं पॉइंट बोल रहा हूं उसको आप लोग जरूर फोकस करिएगा। तो कांच जो होता है, क्षारीय धातु क्या होता है, सबसे पहले आप एक चीज, अ, यहाँ पे देख लीजिए। <clears throat> अ, एक पीएच वैल्यू होती है, पावर ऑफ हाइड्रोजन जिसे बोलते हैं, पीएच वैल्यू सेवन होती है। पीएच वैल्यू जब सेवन होती है तो ये न्यूट्रलाइज फॉर्म होता है, जब सेवन से नीचे होता है तो अम्लीय फॉर्म होता है, मतलब एसिडिक फॉर्म होता है, और सेवन से ऊपर होता है तो बेसिक फॉर्म होता है। ये अम्लीयता होती है, क्षारीयता। तो जो ऐसे धातु जिसकी पीएच वैल्यू सेवन से ऊपर है, आई बात समझ में, यानी कांच क्षारीय धातुओं के सिलिकेटों का पारदर्शी अक्रिस्टलीय समांगी मिश्रण है। तो सबसे पहले जानना कौन सा मिश्रण है दोस्तों, समांगी मिश्रण है, याद कर लीजिए अच्छे से। अब आइए प्रॉपर्टी के बारे में पढ़ते हैं क्या होता है। सबसे पहली प्रॉपर्टी है कि ये एक अतिशीतित द्रव है। क्या होता है अतिशीतित द्रव? अतिशीतित द्रव मतलब कि किसी चीज को अचानक ठंडा करना, बहुत तेज टेम्परेचर पे ठंडा करना, बहुत ही तेज टेम्परेचर पे ठंडा करना क्या है, अतिशीतित द्रव है। ध्यान दीजिएगा, अतिशीतित द्रव है। बट एक सवाल जरूर आएगा आपको, पर सर एनीलिंग में तो ऐसा नहीं करते, धीरे-धीरे टेम्परेचर देते हैं। तो कहने का मतलब ये है, अत-, अतिशीतित मतलब बहुत अत्यधिक टेम्परेचर पे ना, जैसे मान लीजिए अट्ठारह सौ उन्नीस सौ का टेम्परेचर है, तो उसमें क्या, वो एक बहुत हाई लेवल ऑफ टेम्परेचर है ना, बट एनीलिंग में क्या करते हैं, धीरे धीरे, मतलब कि धीरे धीरे हम ठंडा करते हैं। तो अभी मैं आगे बताऊंगा बहरहाल। तो धीरे धीरे मतलब क्या हुआ, इतना धीरे नहीं कि बहुत माइनस में टेम्परेचर हो, इतना धीरे मतलब जैसे मान लीजिए अगर 1800 है, पहले 1500, 1600, 1700, 1800, इस तरह, मतलब टेम्परेचर फिर भी हाई है। मेरी बात अब समझ गए होंगे आप। तो कहने का मतलब अतिशीतित द्रव मतलब बहुत ही हाई लेवल ऑफ टेम्परेचर पे ठंडा करना। इसका कोई निश्चित संगठन नहीं होता। तो ये चीज तो प्रूफ हो रही है ना भाई, क्योंकि ऊपर क्या लिखा है, ऊपर लिखा है समांगी मिश्रण है, और जब कभी भी समांगी मिश्रण होता है तो उसमें कभी भी कोई भी जो उसमें मिश्रण में जो भी अवयव होंगे वो निश्चित नहीं होंगे, कोई ज़्यादा हो सकता है, कोई कम हो सकता है, अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। और ना ही कोई निश्चित गलनांक होता है, इसीलिए कोई निश्चित गलनांक भी नहीं होता है। अब इसका निर्माण हम कैसे करते हैं, कंस्ट्रक्शन की अगर हम बात करें तो ये अम्लीय ऑक्साइड और क्षारीय ऑक्साइड दोनों से मिल करके बने होते हैं। बेसिकली अम्लीय ऑक्साइड और क्षारीय ऑक्साइड दोनों की सहायता से मिल के बनते हैं। बहरहाल होते तो क्या है, क्षारीय धातुओं के सिलिकेटों के होते हैं, बात सही है, बट हेल्प लेते हैं दोनों की। कैसे, अम्लीय में क्या क्या होगा, सिलिकेट होगा, बी टू ओ थ्री होगा, पी टू ओ फाइव होगा, और क्षारीय में होगा सो, आ, sodium carbonate N A two C O three, ये पोटेशियम होगा, और इधर होगा कैल्शियम ऑक्साइड। इन दोनों की सहायता से ही हम जो है कांच का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके बैचेस कैसे बनते हैं देखिए, अब बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न आ रहा है। जब सीमेंट, अरे सीमेंट सॉरी, जब हम कांच बनाते हैं तो कांच में सबसे ज़्यादा अगर हम किसी अवयव को लेते हैं तो 100%, अगर 100 अगर रेशियो में ले रहा है तो वो सिलिकेट का ही होता है। तो एक तो परीक्षा का प्रश्न ही आ गया। दूसरा परीक्षा का प्रश्न क्या हो गया कि कांच का जब हम बैच बनाते हैं, ग्लास का जब बैच बनाते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा मात्रा में किन चीज़ों को लिया जाता है, तो किस चीज़ को लिया जाता है, तो सिलिकेट को लिया जाता है, 100% लिया जाता है। उसके बाद सोडियम कार्बोनेट 35 और उसके बाद C A C O three calcium carbonate पंद्रह होता है, ठीक है। अब भट्टी में भाप अंगार गैस प्रोवाइड कराते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है कि कांच के निर्माण के लिए किस प्रकार की गैस का प्रयोग करते हैं, तो भाप अंगार गैस का प्रयोग करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, किस प्रकार की गैस का प्रयोग करते हैं, भाप अंगार की। नोट डाउन कर डालिए, भाप अंगार गैस का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, कांच के निर्माण में। एक भट्टी होती है, भट्टी में लगभग भट्टी का टेम्परेचर होता है 1400 डिग्री सेल्सियस, बहुत high level temperature, note down कीजिएगा। एक भट्टी होती है जिसमें उसका जो टेम्परेचर होता है वो 1400 डिग्री सेल्सियस होता है। आप देखिए कैसे करेंगे, पहले सोडियम कार्बोनेट में सिलिकेट मिलाएंगे तो कुछ ये फॉर्मेट आपको प्राप्त होगा और CO2 release हो जाएगी। सेकेंड स्टेप में CaCO3 में सिलिकेट मिलाएंगे तो ये CaSiO3 मिलेगा और CO2 release हो जाएगी। फिर आगे चलकर ये दोनों ही क्या होंगे, कंबाइन होंगे। देखिए Na2SiO2, CaSiO3 और 4SiO2। जैसा कि मैंने आपको बताया कि सिलिकेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, यह जब ये तीनों मिलेंगे तो हमको साधारण कांच दोस्तों मिलता है। क्या मिलता है, साधारण कांच, जिसका फॉर्मूला होता है Na2SiO3। Railway वाले ध्यान दीजिएगा, ये फॉर्मूला भी आ सकता है।
आपसे फॉर्मूला भी पूछ सकता है, ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा S I O two S I O three ऊपर नीचे करेगा, आप कंफ्यूज हो जाएंगे, ध्यान दीजिएगा। फॉर्मूले में एक ट्रिक भी मैं आपको बता देता हूं। साधारण कांच का सूत्र होता है, ऐसे करके चार ऑप्शन देगा आपको। देखिएगा N A two S I O three होता है, C S I O three होता है और four S I O three. Trick कैसे याद करोगे? लास्ट में देखिए बेटा ओ थ्री ओ थ्री है, देखिए ओ थ्री है, ओ थ्री है, ओ थ्री है। तो मैं उम्मीद करूंगा अब आपको एक ट्रिक के साथ याद भी हो गया होगा। तो ये चीजें हैं भाई, मेरे कहने का मतलब ये हमको साधारण कांच मिल गया है, वो बेसिकली ये लिक्विड होता है, कांच होता कैसा लिक्विड है। अब ये अब इतने, इतने हाई लेवल ऑफ टेम्परेचर पे गर्म किया, हमको कांच तो मिल गया, बट आप कहेंगे सर ये तो लिक्विड है, अब हमको इतने टेम्परेचर पे मिल गया, अब हम इसमें कैसे शीशा देखेंगे, क्या करेंगे कैसे? तो ऐसे नहीं होता है। ये तो हमको साधारण कांच इन फॉर्म ऑफ लिक्विड हमको मिल गया। अब इसको क्या होगा, एक मोल्डर होता है, सांचा होता है, सांचे में क्या करते हैं धीरे धीरे, याद रखिएगा टेम्परेचर हाई ही होता है तभी तो अतिशीतित है। कहने का मतलब है कि धीरे धीरे, यानी किसी भी सा-, मतलब कि सांचे में धीरे धीरे इसको टेम्परेचर को गर्म करता है। अगर एकाएक कर देंगे, अगर हम एकाएक कर देंगे तो उसमें दरारें आ जा सकती हैं, इसमें प्रॉपर्टी ब्रिटलनेस की आ जाएगी। तब ग्लास में प्रॉपर्टी कैसी जनरेट हो जाएगी, ब्रिटाइल की। चौक देखा है, चौक, चौक कैसे तोड़ते हैं, कट से टूटता है, कट से नहीं देखिए टूट जाता है, उस, उसकी ब्रिटलनेस होती है। तो वही कांच में भी गुड़ आ जाएगा, तो वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। इसीलिए क्या करते हैं, धीरे धीरे हम मोल्डर में ढालते हैं। और ये जो बेटा पूरी प्रक्रिया है इसे हम लोग बोलते हैं एनीलिंग। क्या बोलते हैं, एनीलिंग। ताप, तापानुशीतन जिसे वो हिंदी में बोलते हैं, एनीलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। एनीलिंग ऑफ ग्लास, रेलवे वाले ध्यान दीजिएगा, annealing of glass, glass annealing क्या होता है, तो यही होता है। तो कंफ्यूज मत होइएगा। किस तरह से धीरे धीरे टेम्परेचर पर गर्म कर, सॉरी ठंडा करने की प्रक्रिया जो होती है वही एनीलिंग कहलाती है। तो इस पूरे वीडियो से हम लोगों ने कौन कौन से परीक्षा के प्रश्न जान गए। एक तो ये होता कैसा, समांगी मिश्रण होता है, होता है द्रव, ना कोई निश्चित संगठन ना कोई निश्चित गलनांक, बात की बात है। सबसे ज्यादा क्या होता है, सिलिकेट होता है। कौन सी गैस प्रोवाइड कराते हैं, भाप अंगार गैस। कितना टेम्परेचर होता है अंगार का, अंगार गैस का तो 1400 डिग्री सेल्सियस। चीजें क्लियर रही। लास्ट है एनीलिंग होती क्या है, तो एनीलिंग मैंने बता दिया। नेक्स्ट वीडियो में हमारे पड़ेगा कांच के प्रकारों के बारे में। कांच के प्रकारों के बारे में हम बहुत विधिवत आपको बताएंगे, और मैं यहाँ बता सकता था बट इसलिए नहीं बताया क्योंकि एक ट्रिक के साथ मैं वहाँ बताऊंगा ताकि, ताकि आपको एक चीज़ पूरा दिमाग में छप जाए। तो मेरा तो प्रयास यही रहता, बट आप लोग जो है प्रयास को हमारे नहीं सफल कर पा रहे हैं, वीडियो नहीं शेयर कर रहे हैं, तो चलिए करिएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।